Hello everyone welcome back to my new blog कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और ये मेरा मॉर्निंग का टाइम है जो कि मैं अभी नहा चुकी हूँ और मैं अपने बालों को आई I mean mean, कंघी कर रही हूँ। और मैंने पूजा भी कर लिया था और मैं ऐसे ही जुड़ा बना के ही मैंने पूजा कर लिया था और उसके बाद फिर पूजा करने के बाद में मैं यूँ कंघी कर रही हूँ क्योंकि ज़्यादा टाइम लग जाता है ना, अगर मैं कंघी करने लगूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। इसलिए से पहले नहा के पहले पूजा कर लो देन उसके बाद ही कुछ भी करो। तो फिर मैं यही कर रही हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने डबल डबल स्वेटर पहना है ब्लैक एंड ऊपर वाइट क्योंकि बहुत तेज़ ठंडी है, बहुत ज़्यादा ठंडी है। और और मेरा बेबी आई थिंक वो बाहर होगा अभी।
मैं
तो मैं आप लोग के साथ में ही कुछ बातें कर रही हूँ बट क्या है ना वो मिक्सी का और टीवी का, वहाँ पे साउंड है थोड़ी देर के लिए तो मैंने ना म्यूट ही कर दिया है वहाँ पे। और उसके बाद फिर टीवी का भी साउंड था तो फिर सुनाई ऐसे भी नहीं देता, इसलिए मैंने म्यूट करके खुद से अपना वॉइस दिया है, अभी वॉइस दिया है। और यहाँ पे मैं अपने बालों को कर रही हूँ कॉम्ब और इतने कि मेरे बाल कितने बहुत ज़्यादा पतले हो गए थे बट अब बहुत अच्छे हो रहे हैं धीरे धीरे सारे बाल जो गिर गए थे, झड़ गए थे, वो सभी बाल वापस आ गए हैं। तो it it means one it one month के बाद देखना मेरा हेयर फिर से वैसे अच्छा हो जाएगा। और मैंने आप लोग के साथ सीक्रेट तो शेयर कर ही दिया है। और आई थिंक ये वाला व्लॉग मेरा यहाँ से लास्ट व्लॉग होगा। देन उसके बाद मैं जो भी व्लॉग अपलोड करूँगी वो मैं बैंगलोर का करूँगी। जी हाँ। तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर देती हूँ। ये लास्ट व्लॉग है मेरा, मेरे ससुराल का। आई मीन मेरे ससुराल से, क्योंकि हम लोग वहाँ से चले जाएँगे अभी। तो वहाँ से आप लोग के साथ में जहाँ भी मैं रहूँगी आप लोग के साथ तो व्लॉग शेयर करती ही रहूँगी। और मैं मॉर्निंग रूटीन में शेयर कर रही हूँ जो कि आ, क्या बोलते हैं अपने रूम को मैं किस तरीके से सुबह उठ कर के फोल्ड करती हूँ आई मीन ब्लैंकेट वगैरह मैं कैसे रखती हूँ और कहाँ कैसे मैं अपने बेड को अरेंज करती हूँ एवरीथिंग। और आप देख सकते हो ये मैं ब्लैंकेट फोल्ड करूँगी क्योंकि क्या होता है ना कि अगर मैं सुबह उठ के ब्लैंकेट फोल्ड करने लग जाऊँ, मैं सारे सारे काम करने लग जाऊँ तो बहुत लेट हो जाता है। और अभी अब आपको सामने दिख भी रहा होगा एट थर्टी के आसपास का टाइम है, जबकि जस्ट मैंने अभी पूजा करा है एंड और बस कैमरा मैंने ऑन कर लिया। तो अगर मैं सारा काम करने लग जाती तो बहुत टाइम लगता है। मैंने अभी यही स्टार्ट किया है, पहले नहा करके उठ करके फ्रेशन अप हो करके उसके बाद आप पूजा वगैरह कर लो, देन उसके बाद काम करते रहो, क्योंकि काम का कोई कोई अंत नहीं होता, जितना भी करते जाओ करते जाओ वो ख़त्म नहीं होता। इसलिए मैं यहाँ पे आप लोग के साथ में मैंने सोचा कि मैं एक ही बार में आप लोग के साथ शेयर कर दूँगी मैं मेरा मॉर्निंग का जो काम होता है और अपने रूम को क्लीन करने का। और मैं अपने बेड को सही कर रही हूँ। और ये सभी आप देखोगे ये पतले पतले कंबल क्या है, तो ये ना जब नेट लगाती हूँ तो मैं उसके ऊपर से डाल देती हूँ, क्योंकि छोटे बच्चे भी हैं तो कभी कंबल फेंक देते हैं तो थोड़ा मीन्स लाइक आप सामने विंडो है वो उस तरह वॉल में ही है तो कहीं उधर से हवा ना आए क्योंकि अभी शीतलहरी का टाइम है। ठंडी का टाइम है तो मैं मैं नेट के ऊपर डाल देती हूँ, इसलिए पतले पतले से कंबल आप देख रहे होंगे अभी मैं फोल्ड कर रही हूँ। और एक जो बड़ा कंबल है तो मोटा कंबल तो अभी जो हालत है अभी मत पूछिए, वैसे बदली I mean <laughs> बादल तो लगा है और ठंडी भी उतना ज़्यादा नहीं है अभी जिस दिन मैं एडिट कर रही हूँ उस दिन तो नहीं था, लेकिन जिस दिन मैंने शूट किया था उस दिन सच में बहुत बहुत ठंडी थी। और मम्मी जी अभी I think kitchen में है या वो किचन में है, वो अगर उधर किचन देखती हैं तो मैं इधर सभी बेड वेड क्लीन कर लेती हूँ। अपना अपने मम्मी जी का रूम सभी क्लीन। और <laughs> मम्मी जी आ गए थे तो मम्मी जी कुछ बात कर रहे होंगे आई मीन कुछ बात कर रहे हैं हम दोनों। और यहाँ पे उनका कीबोर्ड था तो वो मैं मैं व्यवस्थित जहाँ था मैं वहीं रख दूँगी क्लीन करके मैंने लैपटॉप उनका हटाया था बेड को क्लीन करने के लिए। और गाइज़ आप लोग कैसे हो ज़रूर बताना, आप लोग की तरफ़ ठंडी कैसी है। तो ये मेरा लास्ट व्लॉग है, जैसे मैंने कहा है, अब जो भी व्लॉग अपलोड अपलोड होगा वो मेरा बैंगलोर से ही होगा। और यहाँ पे मैं बेड वेड क्लीन करके रूम को सही करके मैं अभी जाऊँगी सीधे मम्मी को देखने के लिए कि मम्मी क्या काम कर रहे हैं। उसके बाद मैं अब मम्मी का हेल्प करूँगी और <laughs> मैं यहाँ पे थोड़ा सा मोबाइल भी चेक कर ले रही हूँ बीच बीच में बस ऐसे ही उठा करके नोटिफिकेशन वगैरह, क्योंकि सुबह सुबह मैं उठते ही मोबाइल नहीं टच करती हूँ। और यहाँ पर उनका कीबोर्ड है, मैं वो सभी रख दूँगी बेड पे क्योंकि मैंने हटा दिया था अभी। और ये सभी शॉल वगैरह है, पिलो तो मैं इसे भी साइड करके रख दूँगी। सो गाइस आप लोग हाँ ज़रूर मुझे बताना कि आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लगता है। एंड मैं आ जाती हूँ किचन तो ये किचन में तो ये सभी जो सब्ज़ी आप देख रहे हो बिल्कुल फ्रेश सब्ज़ी है। तो ये पापा जी लेके आए थे तो मैं बस वही आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ कि मैं अब कौन सा काम करती हूँ इसके बाद में। तो ये सभी सब्ज़ी है तो मैं इसका जो इसमें इसमें जो पत्ते लगे होते हैं, मैं इसे निकाल देती हूँ और निकालने के बाद में मैं रखूँगी ये जो लाल वाली साग होती है ना फेवरेट बहुत ही अच्छा लगता है। और आप देखेंगे यहाँ पे मम्मी जी ऊपर गैस में कुछ बना रहे हैं और मैं नीचे बैठ के ही हूँ सब्ज़ी को। ये जो गोभी का जो पत्ता होता है ना, मैं इसे यूँ तोड़ करके और सिर्फ गोभी का जो फूल हो उसे मैं अलग करके रखूँगी एक प्लेट में। और मैं ना पॉली बैग में रख रही थी तो मम्मी जी ने कहा नहीं ख़राब हो जाता है एकदम से लेकर के फ्रिज में मत रखो उसको, थोड़ा सा धूप लगा के देन रखो, उसके बाद ये टिकेगा। और मैं पापा जी ढेर सा ले आए थे, लग रहा था जैसे कि कोई फ्रेश खेत से लाया हो ना और बेच रहा हो, इतना फ्रेश था। आप पत्ते से देख देखने में लगा होगा आपको कितना फ्रेश है। और मैं यहाँ पे सभी यूँ प्लेट लेकर के और इसे प्लेट में रखूँगी और फिर इसको धूप लगाने के बाद थोड़ी देर देन उसके बाद में ही फ्रिज में रखूँगी। ये आइडिया मुझे भी नहीं पता था, मम्मी जी ने मुझे बताया कि ऐसा डायरेक्टली रखने से ना बहुत जल्दी गल जाता है, ख़राब हो जाता है, वो ब्लैक ब्लैक ऊपर से हो जाता है। तो ठीक है, धूप में रख करके ही रखेंगे। और फिर मैं यहाँ पे देखिए अब इस तरीके से कितना प्यारा गोभी गोभी सच में बहुत ही ताज़ा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और फिर मैं यहाँ पे आप लोग के साथ में शेयर करूँ, ये इवनिंग का है। Evening in the sense four five, वहाँ तो फाइव फाइव थर्टी होते ही शाम हो जाता है एकदम से। और यहाँ पे मैं सब्ज़ी कट, सब्ज़ी नहीं, आलू कट कर रही हूँ क्योंकि आलू की भाजी बननी थी। और मैं यहाँ पे और यहाँ साथ में आग भी सेक रही हूँ, अब देख सकते हो। और मम्मी जी आ जाते हैं यहाँ पे और मम्मी जी, मैं और संदीप तीनों को ही आग सेक रहे थे। और <laughs> यहाँ पे एकदम धुआँ में आँखों को लग रहा था, मैं, मेरे को कट नहीं हो रहा था सब्ज़ी, इतना तेज़ धुआँ लग रहा था आँख में।